नमस्कार। Rajesh Pilot Government Polytechnic College Dausa के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं अनिल अजमेरा एचओडी कंप्यूटर्स। आज हम unit number two C S तीन सौ आठ नेटवर्क सिक्योरिटी एंड क्रिप्टोग्राफी में स्पेसिफिक अटैक्स के बारे में अध्ययन करेंगे। इससे पूर्व की कक्षा में हम स्निफिंग और स्पूफिंग के बारे में पढ़ चुके हैं कि स्निफिंग क्या होती है, स्पूफिंग क्या होती है। स्निफिंग के अंदर केवल इंफॉर्मेशन को रीड किया जाता है, उसके अंदर मॉडिफाई नहीं किया जाता और स्पूफिंग के अंदर एक फेक आइडेंटिटी क्रिएट करके और उसके द्वारा कोई भी इंफॉर्मेशन या क्रेडेंशियल्स चुराए जाते हैं और अटैक किया जाता है। तो नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो है phishing. phishing का अर्थ एक तरह से होता है कि किसी को जाल में फंसाना है, मछली को जाल में फंसाना, उस प्रकार की एक्टिविटी की जाती है और ये एक तरह की सोशल इंजीनियरिंग अटैक है। सोशल इंजीनियरिंग अटैक ये है कि कोई भी आइडेंटिटी बनाकर या फेक अपनी प्रोफाइल बनाकर अटैक किया जाता है और इसमें जो यूज़र का डेटा है वो चुरा लिया जाता है। यूज़र डेटा चुराने के लिए जो लॉगिन क्रेडेंशियल्स हैं वो चुरा लिए जाते हैं, क्रेडिट कार्ड के नंबर चुराए जा सकते हैं और उनके द्वारा जो अटैकर है वो एक ट्रस्टेड एंटिटी बन के या masquerading as a trusted entity बन के और जो विक्टिम्स हैं उनकी ईमेल ओपन कर लेता है, उनके मैसेजेस को चुरा लेता है या उनको टेक्स्ट मैसेज वगैरह भेज देता है। तो phishing के लिए पहले काफ़ी एक भूमिका बनाई जाती है, उसके बारे में अध्ययन किया जाता है और उसकी प्रोफाइल वगैरह चेक करके एक फेक प्रोफाइल बनाकर और किसी को एक एक्चुअल साइट का इम्प्रेशन देते हुए अटैक किया जाता है। So phishing is the fraudulent attempt to obtain sensitive information और data such as user name, password and credit card details. Phishing के द्वारा एक फ्रॉड करते हुए जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती है, किसी का यूज़र नेम, उसके पासवर्ड या उसके क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स चुराई जाती हैं। By disguising oneself as a trustworthy entity in an electronic communication. इसके द्वारा इसके लिए फ़ोन भी किया जा सकता है, इसके लिए ईमेल भी भेजी जा सकती है या किसी सोशल नेटवर्क के द्वारा भी कोई मैसेज देकर इंफॉर्मेशन मांगी जा सकती है। जैसा कि हम रेगुलरली न्यूज़पेपर में पढ़ते रहते हैं कि क्रेडिट कार्ड ब्लॉक होने का, डेबिट कार्ड ब्लॉक होने का, एलआईसी की पॉलिसीज़ स्पॉइल होने का या उसको वापस चालू कराने के लिए आता है, तो इस या फिर कई बार केवाईसी कराने के लिए डिटेल्स आती हैं और डिटेल मांग ली जाती है और तुरंत ही आपके अकाउंट में से पैसे वगैरह ट्रांसफ़र कर लिए जाते हैं। तो ये जो है typically these are carried out by email spoofing. इसके लिए ईमेल आती है जो कि बड़ी एक्चुअल आपको लगेगा कि एक्चुअल वेबसाइट से आई है, मिलती जुलती साइट से आई है और आपसे कोई पासवर्ड या क्रेडेंशियल्स मांग लिए जाते हैं।
इंस्टेंट मैसेजेस आ सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज आ सकते हैं और आपको जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो फीड करने के लिए किसी फेक वेबसाइट के ऊपर ले जाया जा सकता है, जो कि बिल्कुल लेजिटिमेट साइट की तरह मैच करती है। आपको ऐसा लगेगा कि ये जो मैसेज है किसी बैंक से आया है या हमारा जो कोई पॉलिसी हमने ले रखी है उस जगह से आया है और आप उसको लॉगिन करने के लिए अपने पासवर्ड डाल सकते हैं या दूसरी यूज़र नेम वगैरह इन्फॉर्मेशन डालेंगे, जो कि इन्फॉर्मेशन चुरा के आपके अकाउंट में से किसी भी प्रकार का फ्रॉड किया जा सकता है। तो ये चीज़ phishing कहलाती है। अब phishing के कुछ प्रकार हैं, जैसे deceptive phishing. The most common type of phishing है डिसेप्टिव phishing. इसके अंदर जो अटैकर है वो आपकी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए अटैक करता है और ये जो अटैक किए जाते हैं ये जनरली पैसे चुराने के लिए किए जाते हैं। और एक फ़ेक ईमेल किसी बैंक के द्वारा आता है या बैंक जैसे लिखने वाली साइट से आता है और एक लिंक भेजा जाता है कि आपके किसी भी अपडेट करने के लिए जो लिंक भेजा गया है इस पर आप क्लिक करिए और अपनी अकाउंट की डिटेल्स को वेरीफाई करिए। तो इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन जो होती है वो मोस्टली मनी चुराने के लिए या पैसे चुराने के लिए की जाती है और मिलती जुलती साइट बना के अटैक किया जाता है। ये सबसे कॉमन तरीका है phishing का, जिसके द्वारा कोई भी फेक वेबसाइट बनाकर आपसे क्रेडेंशियल्स मांगे जाते हैं और उसके द्वारा अटैक कर दिया जाता है। दूसरी जो phishing की टेक्निक है वो है स्पीयर phishing. इसके अंदर जो है वो टारगेट कोई इंडिविजुअल होता है, मतलब एक ग्रुप ऑफ पीपल को इन्फॉर्मेशन भेजने की जगह इस डिसेप्टिव phishing में तो बहुत सारे लोगों को ईमेल भेजी जाती है, उसमें से कुछ लोग फंस जाते हैं, उनके ऊपर अटैक हो जाता है। जबकि स्पीयर phishing जो होती है उसके अंदर पहले से एक टारगेट किया जाता है किसी पर्टिकुलर आदमी को और उस आदमी के बारे के ऊपर उसकी रिसर्च करके, उनकी सोशल मीडिया की रिसर्च करके, उनके इंटरेस्ट चेक करके और ये सारी चीज़ें चुरा के बड़े तरीके से सोच समझ के उनके ऊपर अटैक किया जा सकता है। और जो कम्युनिकेशन होता है वो भी कस्टमाइज़ किया जाता है। मतलब कस्टमाइज़ का अर्थ यह है कि बिल्कुल एक पर्टिकुलर आदमी के लिए ही सारी तैयारी की जाती है और उस पर अटैक किया जाता है, ताकि बिल्कुल ये ऑथेंटिक या बिल्कुल सही लगता है कि सही तरीका है। और spear phishing is often the first step used to penetrate a company's defences and carry out a target attack. Phishing करने के लिए किसी भी कंपनी को टारगेट किया जाता है, उसके डिफेंसेस को ब्रेक कर दिया जाता है और उस पर अटैक करके उसकी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन चुरा चुरा ली जाती है। तो ये इस प्रकार की जो phishing है ये स्पीयर phishing कहलाती है। नेक्स्ट है वेलिंग। वेलिंग अटैक इसलिए बोला जाता है इसको क्योंकि वेल मछली काफ़ी बड़ी होती है, इसीलिए इससे किसी बहुत बड़ी कंपनी के सीईओ को ट्रैक करने के लिए इसका किया, उपयोग किया जाता है, इसको वेलिंग बोलते हैं। These attacks often spend considerable time profiling the target to find the opportune moment and mean of stealing login credentials. इसके लिए किसी भी सीईओ जो होता है उसकी पहुँच कंपनी के सबसे महत्वपूर्ण डेटा तक होती है, तो उसको फंसाने के लिए या उसको ट्रैक करने के लिए काफ़ी तैयारी की जाती है और बहुत सारा टाइम स्पेंड करके उसको टारगेट किया जाता है। उसी के अकॉर्डिंगली एक बहुत बड़ी प्रोफाइल बनाई जाती है और उसको यूज़ करके लॉगिन क्रेडेंशियल चुराए जाते हैं। क्योंकि अब सीईओ के पास कंपनी की सबसे महत्वपूर्ण डेटा होता है, सबसे सारी पॉलिसीज़ की जानकारी होती है, योजनाओं की जानकारी होती है, तो इसको ट्रैक करके या उसके क्रेडेंशियल चुरा के कंपनी की बहुत ही महत्वपूर्ण सूचनाएँ भी चुराई जा सकती हैं। तो इस प्रकार की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो वेलिंग कहलाती है, जिसके द्वारा किसी बड़ी व्यक्ति को, कोई बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति है, उसके क्रेडेंशियल चुरा कर और उसके द्वारा ट्रैक एंटर किया जाता है उसकी वेबसाइट के अंदर और उसकी इंफॉर्मेशन चुरा ली जाती है। नेक्स्ट है pharming और डीएनएस स्पूफिंग। pharming जो है ये भी phishing की तरह ही होता है। जिस प्रकार phishing में किसी को फंसाया जाता है जाल में और उसके साथ में फ्रॉड किया जाता है, इसी तरह pharming की जाती है। Pharming sends user a fraudulent website that appears to be legitimate. इसमें यूज़र को एक वेबसाइट भेजी जाती है या उसके जैसी मिलती जुलती वेबसाइट क्रिएट की जाती है जिसके ऊपर जो कि लेजिटिमेट या बिल्कुल सही वेबसाइट की तरह दिखाई देती है। और इस केस के अंदर विक्टिम को कोई लिंक नहीं भेजा जाता, जबकि उसको खुद को उस बोगस साइट के ऊपर ले जाया जाता है। तो attacker can infect either the user computer और वेबसाइट डीएनएस सर्वर। इसके अंदर अटैकर जो है वो यूज़र के कंप्यूटर को अफेक्ट कर देता है या जो वेबसाइट का डीएनएस सर्वर है, डोमेन नेम सर्वर, उसको ही अटैक कर लेता है, जिससे कि जो यूज़र है वो करेक्ट यूआरएल टाइप करने के बाद उपरांत भी एक फेक साइट पर चला जाता है। यदि डीएनएस सर्वर के ऊपर कोई चेंज कर दिया जाए तो यदि हम कोई सही वेबसाइट का एड्रेस डालेंगे तो भी सही वेबसाइट पर जाने की जगह वो उस फेक वेबसाइट पर चला जाएगा। तो इस प्रकार के जो अटैक होते हैं जिसमें डीएनएस स्पूफिंग कर दी जाती है, मतलब डोमेन नेम सर्वर जो है उसी को चेंज कर दिया जाता है और ताकि कि सारा ट्रैफिक हमारे नए सर्वर के ऊपर डाइवर्ट किया जा सके। इस प्रकार के लिए जो अटैक होता है इसके लिए काफ़ी टेक्निकल नॉलेज की आवश्यकता होती है और ये जो अटैकर्स होते हैं वो इस प्रकार की एक्टिविटी करते हैं जिससे कि जो यूज़र है वो एक्चुअल या सही साइट पर जाने की जगह इस फेक साइट पर आ जाए और वहाँ से सारी की सारी उसकी जो क्रेडेंशियल या सूचनाएँ हैं वो चुराई जा सके। ये हमारा जो लास्ट टॉपिक है यूनिट नंबर सेवन टू का, जिसके अंदर हमने phishing, pharming, sniffing, spoofing पढ़ी है और ये लास्ट टॉपिक है 2.5.3 pharming और डीएनएस स्पूफिंग, जिसमें डोमेन नेम सर्वर को स्पूफ करके और यूज़र को किसी भी फेक वेबसाइट के ऊपर टारगेट कर दिया जाता है। Thank you.